Hello guys, welcome to PrepKit YouTube channel तो guys, इस particular video में हम बात करने वाले हैं उन strengths के लिए जो फिलाल अभी B.Sc. या फिर B.T.E.C. पर्सीव कर रहे हैं इंडिया के किसी भी college से तो guys, आपके पास एक option होता है कि after your B.Sc. और B.T.E.C. you can pursue masters from IITs तो इस video में guys हम उसी के बारे बात करें कि आप IITs के अंदर किस तरह से admission ले सकते हो after your B.Sc. और B.T.E.C. और guys, इस video में आगे बढ़ने से पहले मैं आपर एक चीज़ और mention करना चाहूँगा ताकि किसी भी तरह कोई doubt ना रहे अभी जैसे B.Sc. guys, कई जगा पर 4-year program स्टार्ट हो चुका है तो अगर guys, आपका 4-year program है तो rules अभी change हो रहे हैं दीरे-दीरे कुछ और भी तो आपको PhD के अंदर भी admission मिल सकता है direct after your B.Sc. आने कि उस case में आपको master's करने की need नहीं पड़ेगी अगर आप directly PhD करना चाहते हो तो ये video guys, उन students के लिए जादा relevant रहेंगी जो master's degree करना चाहता है after B.Sc. ठीक है तो उस point को please ध्यान रखना क्योंकि नए rules guys अभी धीरे-धीरे आ रहे हैं अभी clear instruction complete नहीं है, जैसी process first time complete होता है, अच्छे से instruction आती है तो आपको सारा clear इस YouTube channel के ओपर मिल जाएगा, तो चैनल को subscribe जरूँ से कर लेना ताकि हर एक information आप तक पहुच रही हो तो अभी guys हम start करते हैं कि B.Sc. के बाद आप I.I.T. के अंदर किस तरह से admission ले सकते हो for your master's तो guys देखो आपको जो exam correct करना हो गाईज उसका नाम है I.I.T. Jam I.I.T. Jam आप guys different subjects में दे सकते हो जैसे आप अगर chemistry कर रहे हो तो chemistry के लिए अलग से conduct होता है maths के लिए अलग से conduct होता है physics के लिए अलग से conduct होता है ठीक है और ये channel guys जो है physics वाले students के लिए तो अगर आप I.I.T. Jam physics के लिए prepare करने के सोच रहे हो तो guys इस channel को subscribe जूर से कर लेना काफी सारा relevant information आपको इस channel के उपर मिलेगी तो guys आपको I.I.T. Jam exam क्रेक करना होगा और इस exam क्रेक करने के बाद आप I.I.T.s के अंदर I.I.C. के अंदर N.I.T.s के अंदर CFTIs के अंदर और ISERs के अंदर admission ले सकते हो सिर्फ एक इस exam की help से तो आपको एक्जाम क्रेक करना होगा कब एक्जाम होता है conduct तो guys एक्जाम होता है हमारा second Sunday of February तो फैब में guys आपका ये exam होगा तो उसके लिए आपको preparation करनी पड़ेगी यानि कि अगर आप अभी बात करें guys ये video में record कर रहा हूँ April के अंदर आपके पास अभी भी साड़े 9 महीने लगबग है तो आपके पास time sufficient है अगर आप 2025 में exam देना चाहते हो अगर guys आपके BSC के final semester के जो exam है अगर वो आपके July 2025 तक finish हो जाएंगे तो guys आपको February 2025 में exam देना है यानि कि आपने final semester के time पे और इसी तरह से अगर आपके जो degree है मतलब आपके जो exams है वो आपके July 2026 तक खतम होंगे तो guys उस case में आपको jam 2026 वाल exam देना है यानि कि feb 2026 के अंदर तो यानि कि आपके final semester में guys आपका exam conduct हो रहा होगा और अगर आप यह कि drop लेके करना चाहते हो तो let's say कि आपकी BSC इस साल finish होने वाली है तो उस case में भी guys आप यह चीज़ कर सकते हो इसके अंदर number of attempts के limit नहीं होती है काफे सारे students ऐसे होते हैं जो एक साल का drop लेते हैं after their BSC तो आप एक साल तक drop अराम से इसके लिए ले सकते हैं लेकिन second gap को मैं मना करूंगा first gap में आपके लिए कोई problem नहीं रहने वाली है तो आप इस exam को दे सकते हो बड़े अराम से और इसके लिए prepare कर सकते हो अब question guys यह उठता है कि इसका सही time क्या होता है preparation करने का और इसके अंदर competition कितना होता है काफी कम students इस exam के लिए appear होते हैं जैसे 2023 में 12,350 students ने exam दिया था 2024 में 13,000 and 86 students ने exam दिया था ठीक है अब अगर तो हम यहाँ पर cutoff देखोगे cutoff भी guys exams के हमारी यहाँ पर जादा नहीं जाती है काफी कम cutoff रहती हैं हाला कि cutoff के लिए करने से यह नहीं था कि आपका admission IIT के अंदर हो जाएगा जैसे यहाँ पर अगर हम बात करें तो 19.63 लिखा हुआ है 21.29 लेकिन हम यह बात अगर मैं general case की बात करें तो सिर्फ दो यह का data है लेकिन अगर मैं इन जनर्नल बोलू तो गये जो IIT सकंदर जो selection रहता है वो 36 marks से 44 marks के बीच में उसका last cutoff रह सकते हैं डिपेंड करता है कि पर कितना easy आया कितना difficult आया तो उसके उपर चीजें काफी ज़्यादा depend करती है कि paper का level क्या है ठीक है क्योंकि आर आइट सकंदर जो seat होती है जो अगर मैं normal just msc degree की बात करूं msc physics के मैं बात कर रहा है आपर specifically तो उसकी जो last cutoff होती है for msc physics course किसी भी IIT के लिए तो last वो जाते है लगबग 800 कभी-कभी 750 पे भी close हो जाता है कभी-कभी 820 तक भी जा सकता है तो थोड़ा सा range में रहता है वो भी depend करता है students की preference के उपर कि वह ले students कहां पर decide कर रह हो ठीक है अब उसके corresponding marks कुछ भी हो सकता है ठीक है उनको top वाली students से मतलब है फिर उनके marks से 30 marks से क्यों ना हो गए ठीक है तो उनको सिर्फ top 800 students से मतलब है kind of तुम यह अभी के लिए मानके चल सकते हो तो आपको यहाँ पर थोड़ा competition feel हुआ number of students कितने 12,000 है और IITS के अंदर seats कितने मिल जारी है 800 मिल जारी है 800 rank तक मिल जारी है तो ज्यादा competition इस exam में नहीं रहता है अगर आपकी preparation अच्छे level पर जा रखी है तो बहुत हाई chance है कि आपका selection होई जाएगा एक आदी बार होता ह कि performance की वज़े से perform नहीं हो पाता है exam day के उपर लेकिन जो students अच्छी से prepare करते हैं उनका selection इस exam के अंदर होई जाता है competition low है अगर आप 80% of the slavers finish कर लेते हो तो आप मान के चल सकते हो आपका exam होने वाला है correct ठीक है बस आपकी preparation सही direction होने चाहिए आपने concept सही पड़े हो कुछ गलत concept आपने ना पड़े हो तो वो चीज़ें यहां पर रह जाती है अब गैस बात करते हैं अगर वही हम इस exam के लिए prepare कर रहे हैं और यह exam हम crack नहीं कर पाए let's say हमने preparation तो अच्छी की लेकिन हम perform नहीं कर पाए तो क्या कोई alternative exam भी है क्या या कोई और options भी है क्या तो गैस आपके पास और भी options रहेंगे आईटी जैम सिर्फ एक exam है जिससे आप आईटी के अंदर admission ले सकते हो लेकिन इंडिया के अंदर काफी और भी एच्छे research institutes हैं अगर आप अपना career physics में बनाना चाहते हो तो उसके लिए आपके लिए best रहेंगे इवन आईटी से भी better ठीक है तो TFR और जैस्ट एक्जाम आपको टार्गेट करने चाहिए इंडिया के best research institutes में इससे आप admission ले पाऊगे अब गैस उसके अलावा आपके अगर यह दोनों एक्जाम भी correct नहीं होए आईटी जैम एक्जाम नहीं होता है और फिर कुछ इंट्रेंस एक्जाम होते है तो यानि कि आपको entrance तो देना पड़ेगा अगर आप किसी भी अच्छे college में जाना चाहते हो तो mainly focus आपका तीन ही एक्जाम के उपर होना चाहिए IT Jam, TFR, Jest अगर in case वो correct नहीं होंगे तो उसके बाद आप CUT के बारे में सोचोगे क्योंकि CUT का paper होता है वो काफी easy आता है इसके अंदर कुछ ही universities ऐसी है जो अच्छी है जैसे कि आपकी Delhi University होगी राइट आपकी बनारस इंदी universities है ठीक है more than 30 universities है लेकिन वहीं बात है कि जाद अच्छी quality वहाँ पर नहीं रहेगी कुछ 3-4 जो आप काफी अच्छी consider कर सकते हो CUT के थ्रू ठीक है और आइट इस गयास 21 IIT के अंदर आपको अगर आप प्रपेशन कर रहे हैं अच्छे लेवल के उपर तो आपको कोई दिक्कत नहीं आने वाली अब बात करते हैं कि प्रपेशन स्टार्ट करने का सही टाइम क्या है तो गैस तब भी आप कर लो की आपको MSC physics करनी है ठीक है अगर आप डिसाइड नहीं कर पा रहे हो एक अलग बात है लेकर आप डिसाइड कर चुक हो कि आपको MSC physics करनी है जैसे आप अपने फर्स्ट येर में हो सेकंड येर में हो ठर्ड येर में हो या फिर आप फॉर्थ येर वाले और कोई बात नहीं है, क्योंकि जितने जल्दी preparation start कर गए, उतना आपके पास time होगा slavers को cover करने का, उतना जाद आपके पास time होगा numericals को practice करने का, क्योंकि अगर आप entrance exam देने जा रहे हो, तो guys वो आपके university exam जैसे नहीं होते हैं, कि आपने topic cover कर लिया, तो आपके उसे question भी होगे, ऐसा जरूरी नहीं है entrance exam तो भई ऐसे होते हैं, कि topic cover करने के बाद भी questions नहीं होते हैं क्योंकि हमें काफी सारी practice की need होती है, तो अगर आपको काफी सारी questions को practice करना है, तो उसके लिए आपके पास time होना भी चाहिए, तो ज़्यादा जल्दी preparation start करोगे, उतने ज़्यादा number of questions को आप attempt कर पाऊगे, साथ में उतने ज़्यादा आप test भी attempt कर पाऊगे, और test से आपको पर पता चलता है कि आपकी preparation कितनी अच्छी चली हुई है, तो जितना time अपनी preparation को दोगे, उतना ज़्यादा आपके selection के chances बढ़ रहे होंगे, जितना कम time दोगे, जितना late start करोगे, उतने chances भी आपके कम होते जाएंगे, ये सीधे से relations है, अब गईस next question है कि start करें तो करें कैसे चलो ठीक है, अब हमने सोच लिया कि MSC physics करनी है, लेकिन अब करें कैसे स्टार्ट, तो गैस देखो, prepkit platform पर भी course स्टार्ट होने जा रहे है, 15 में से गैस नया course आ रहे है, तो in case अगर आप prepkit platform के साथ अपनी preparation स्टार्ट करना चाहते हो, तो आप batch के अंदर enroll कर सकते हो, अपनी preparation स्टार्ट कर सकते हो, अगर आपको सिर्फ guidance सही है course के लिए, तो आपको इस YouTube चैनल के उपर मिलती रहेगी, काफी सारी वीडियोस अल्रेडी भी present है, write कुछ lectures भी present YouTube पे, आप उनको भी follow कर सकते हो, लेकिन अगर आपको एक systematic course सही है, कि आर आपकी live classes हो रही हो, आपको उनकी recordings मिल रही हो, आपको class की PDFs मिल रही हो, आपको assignments मिल रही हो, आपको topic wise test मिल रही हो, आपको एक proper test series मिल रही हो, अगर आपको सब कुछ चाहिए, एक जगा पर तो आप prep kit course के अंदर annual कर सकते हो, और आपको इस सारी चीज़े मिल रही होगी, आपकी इस course के अंदर काफी basic level से advanced level तक की preparation हो रही होगी, यारे कि हम यहाँ पर TFR just की भी problems करेंगे, जो कि आपके research institutes वाले exam, IT jam का जो level होता है वो competitively easy होता है TFR and just, तो हम बिलकुल basic level से शुरू करेंगे, धीरे धीरे हम advanced level तक जाएंगे TFR just के level तक, तो आपकी IT jam की preparation तो अच्छी हो ही जाएगी अपने आपसे, ठीक है तो अब बात करें guys, इस course के अंदर की कौन-कौन enroll कर सकता है, तो guys, अगर आप अपने BAC या फिर BTEC के last second year में हो, या फिर even आप last year में भी हो और आप इस बार नहीं attempt कर पाए 2024 वाल attempt नहीं दे पाए and आप next year के लिए prepare करना चाहरे हो तो guys, आप इस course के अंदर enroll कर सकते हो अपनी preparation को start कर सकते हो ठीक है, और आप अपनी 2025 और 2026 वाले batch उसके according choose कर सकते हो, तो दोनों introduce myself, तो guys, my name is लितिन and I have done my master's in physics from IIT Bombay और मैंने खुद से IIT Jam, CSNet and Gate जैसे exam crack किये हुए है, और teaching experience अगर मैं IT Jam category के अंदर ही बात करूँ तो guys, 3 years का मेरे को teaching experience हो चुका है और काफे सारे selection guys, already prep की platform से निकल चुके हैं, जैसे last year की अगर हम बात करें, Jam 2024 यान कि जो इस साल exam conduct हुआ है तो guys, top 100 rank में guys, 8 students थे and अगर मैं बात करता हूँ top 500 ranks के अंदर guys, तो 42 plus students थे prep kit platform से, तो guys in case अगर आप interested हो, course के अंदर enroll करने में, description guys, आपको course के लिंक मिल जाएंगे, वहाँ जाकर guys, आप उन course की details जान सकते हो और detail video भी guys, इस course की जल्दी आ रहे है, किस course के अंदर आपको क्या-क्या मिलेगा कितना मिलेगा, सारी चीज़ें आपको उसके अंदर मिल जाएंगी, pricing भी guys description में हर चीज़ में mention होगी, आप उन course के लिंक के उपर जाओ, आपको मापर सारी details मिल जाएंगी, और guys, एक चीज़ और में mention कर देता हूँ, फिलाल guys, 20% off भी है, physics 20 guys, आप code use करोगे और आपको instant 20% off मिल जाएगा courses के उपर, जो यह live course आपके लिए रहने बाले हैं, इसके अलावा guys recorded course भी available है, इनके साब को और जगापर enroll हो चुकिए हो, और आपको माके test series पसंद नहीं आ रही, क्यों ही मुझे पता है कि काफे जगापर online platform पर test series अच्छी available नहीं है, relevant test series available नहीं है, तो guys, आप test series के अंदर भी enroll कर सकते हो, और अपने profession को boost up कर सकते हो तो guys, इस video के लिए सिर्फ इतना ही है मेरी तरफ से, और आप course के अंदर enroll करना चाहते हो, description में तो link है साथ में guys, आप website visit कर सकते हो ताकि आप सारे course के बारे में detail जान पाओ या फिर आप हमारी app को download कर सकते हो google play store से, prep kit आपको आपको मिल जाएगे जितना भी guys content है, आप laptop ये अक्सेस कर सकते हो आप mobile के उपर ये अक्सेस कर सकते हो आप चाहसे वो live classes होगी, recordings होगी class की PDF होगी, test series होगी हर चीज आप दोनों devices के उपर access कर सकते हो, mobile पर भी and laptop पर भी और in case guys, अभी भी किसी को query रह जाए किसी भी तरहा की, तो guys इस mobile number पर guys contact कर सकते हो 9971029358 या फिर आप इस email id के उपर mail कर सकते हो, contact at the rate myprepkit.in ठीक है, और description में तो guys link है, telegram channel के आप वहाँ पर उनको join कर सकते हो, ताक कि आपको सारी updates प्रेपकिट platform के बारे में और exams के बारे में आपको मिलती रहे description में link है, मिलते हैं guys जल्दी हम live sessions के अंदर, until then bye